नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। हिंदू शास्त्रों के अनुसार नाभि के बहुत सारे रहस्य हैं अगर हम बात माने तो, और नाभि में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको लगाकर आप अपना भाग्योदय कर सकते हैं, भाग्य का साथ पा सकते हैं। पैदा होने के बाद जब माँ की नाल से जुड़ी बच्चे की गर्भनाल को बांधकर अलग किया जाता है तो बच्चे के पेट पर एक निशान बन जाती है जिसे नाभि कहते हैं। नाभि का आकार सभी की अलग-अलग होती है, सभी की ना आकार और संरचना अलग होती है। महिलाओं की तुलना में पुरुषों की नाभि के आसपास अधिक रोएं होते हैं और जो नाभि है वो हमारे हिंदू धर्म में इनके रहस्य के बारे में बहुत सारी चीज़ें बताई गई है। चलिए शुरुआत करते हैं। हिंदू शास्त्रों के अनुसार नाभि हमारे जीवन की ऊर्जा का केंद्र है। माना जाता है कि मृत्यु के बाद भी प्राण नाभि में छः मिनट तक रहता है और शरीर में दिमाग से भी महत्वपूर्ण स्थान है नाभि का। नाभि शरीर का प्रथम दिमाग होता है जो प्राणवायु से संचालित होता है। तो हमारा जो सूक्ष्म शरीर है नाभि ऊर्जा के केंद्र से जुड़ा है और अगर कोई संत या सिद्ध पुरुष शरीर से बाहर निकलकर सूक्ष्म शरीर से कहीं भी विचरण करता रहता है तो उसके सूक्ष्म शरीर की नाभि से स्थूल शरीर की नाभि के बीच एक रश्मि जुड़ी रहती है। अगर यह टूट जाए तो व्यक्ति का अपने स्थूल शरीर से संबंध भी टूट जाता है। हिंदू धर्म में यह भी उल्लेख मिलता है कि भगवान ब्रह्मा का जन्म विष्णु जी की नाभि से हुआ था। इस संसार में प्रत्येक मनुष्य का जन्म नाभि से ही होता है। नाभि को पाताल लोक भी कहा जाता है और विष्णु पाताल लोक में ही रहते हैं। तो इस धरती और संपूर्ण ब्रह्मांड का भी केंद्र नाभि है। तो नाभि केंद्र से ही संपूर्ण जीवन संचालित होता है। ये तो आम हमने आपको बातें बताई। तो चलिए अब थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। अगर हम योग शास्त्रों की माने तो नाभि को मणिपुर चक्र कहते हैं। शरीर में सात चक्र होते हैं तो नाभि को कहते हैं मणिपुर चक्र। नाभि के मूल में स्थित रक्त वर्ण का यह चक्र शरीर के अंतर्गत मणिपुर नामक तीसरा चक्र है जो दस दल कमल पंखुड़ियों से युक्त है। जिस व्यक्ति की चेतना और ऊर्जा, जिस व्यक्ति की चेतना या ऊर्जा यहाँ एकत्रित है उसे काम करने की धुन सी रहती है। ऐसे लोगों को कर्मयोगी कहते हैं। इसलिए लोग जब ध्यान करते हैं तो उनका जो ये ऊर्जा लेवल है वो बढ़ जाता है। इसके एक्टिव होने से ईर्ष्या, चुगली, लज्जा, भय, घृणा, मोह सब कुछ दूर हो जाता है और यह चक्र मूल रूप से आत्मशक्ति देता है, आपके अंदर कॉन्फिडेंस बढ़ता है। अगर हम आयुर्वेद की माने तो रोगों को पहचानने के लिए कई तरीके हैं और एक है नाभि स्पंदन। इससे बीमारियों का पता लगाया जाता है कि शरीर का कौन सा अंग में गड़बड़ है।
दूसरी बात, नाभि चूँकि नाभि ठीक मध्यमा स्तर के बीच में रहती है व्यक्ति के, और मध्यमा स्तर से खिसक कर नीचे रीढ़ की तरफ चली जाए नाभि, तो ऐसी महिलाएं गर्भ धारण नहीं कर सकती, ये भी कहा जाता है। नाभि के खिसकने से मानसिक और आध्यात्मिक क्षमता कम होती है, तो ये बातें आज हम नहीं करेंगे। लेकिन नाभि में एक हज़ार चार सौ फिफ्टी एट यानी अंठावन नामक प्रकार के बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो बाहरी बैक्टीरिया से हमारे शरीर की रक्षा करते हैं। कई बार आपने देखा होगा नाभि में इन्फेक्शन हो जाता है, इसलिए कहा जाता है नाभि को हमेशा साफ सुथरा रखना चाहिए। पर नाभि को के ऊपर आप नाभि के ऊपर क्या लगाएं कि आपका भाग्योदय हो, क्योंकि नाभि का सरसों का तेल लगाने से ओठ मुलायम रहते हैं, ऐसा आपने बचपन से सुना होगा। लेकिन अगर आप नाभि पर घी लगाएं तो पेट की अग्नि शांत होती है और कई प्रकार की बीमारियों से रक्षा भी होती है। आँखों की समस्या, बालों की समस्या में भी लाभ होता है, खासकर ज्वाइंट पेन में लाभ होता है। आप नाभि में अगर नियमित रूप से रात सोने के पहले या दिन में भी स्नान स्नान वगैरह करके थोड़ा सा घी लगा सकते हैं नाभि पर, ये आपको स्वस्थ रखता है। लेकिन जब हम सामुद्रिक शास्त्र की बात करें तो स्त्री और पुरुष के व्यक्तित्व के बारे में नाभि के आकार प्रकार के अनुसार ही उल्लेख किया गया है। जिस महिलाओं का नाभि समतल होता है उन्हें जल्द गुस्सा आता है, लेकिन अगर पुरुष की नाभि समतल है तो बुद्धिमान, स्पष्टवादी होगा। और जिनकी नाभि गहरी होती है वे बहुत ही सौंदर्य प्रेमी होते हैं, रोमांटिक होते हैं, मिलनसार होते हैं, इन्हें जीवन साथी भी सुंदर मिलती है। लेकिन जिन महिलाओं की नाभि लंबी और वक्री होता है उनमें आत्मविश्वास ज़्यादा होता है, आत्मनिर्भर होती हैं। और जिनका नाभि गोल होता है वे बुद्धिमान, दयालु भी होते हैं। तो कमज़ोर और नकारात्मकता वाले होते हैं जिनकी नाभि उथली हुई होती है। ऐसे ऐसे लोग अक्सर आपने देखा होगा बहुत सारे कार्यों को अधूरा छोड़ देते हैं, थोड़े चिड़चिड़े होते हैं। लेकिन जिन लोगों की नाभि ऊपर की ओर बड़ी और गहरी है, ऐसे लोग हंसमुख, मिलनसार होते हैं। और ऐसे लोग अगर उभरी हुई बढ़ी हुई नाभि है तो जिद्दी होते हैं। जिनका नाभि अंडाकार होता है ये लोग सोचने समझने में अपना समय गंवा देते हैं और हाथ आया मौका चूक जाते हैं। चौड़ी नाभि वाले लोग शक्की किस्म के होते हैं। और जिन लोगों की नाभि ऊपर से नीचे आती हुई दो भागों में बटी हुई दिखाई दे, ऐसे लोग आर्थिक, पारिवारिक और स्वास्थ्य की दृष्टि से मजबूत होते हैं। तो आज हमने आपको नाभि की बहुत सारी रहस्य बताई। तो चलिए अब जानते हैं
नाभि में सुबह उठते ही
वो कौन सी चीज़ है जिसे लगाने से लक्ष्मी आकर्षित होती है, धन आने लगता है? आज हम आपके साथ बहुत सारी बातें करेंगे। देखिए, नाभि में वैसे तो आप तेल लगाते होंगे, आपने सुना होगा अगर नारियल तेल नाभि में नियमित रूप से लगाई लगाते हैं आप तो आपका शरीर जो आंतरिक अंग हैं उसको पोषण मिलता है और साथ ही पुरुषों के शुक्राणु को भी स्वस्थ रखता है। महिलाओं के मासिक धर्म की समस्या भी खत्म होती है और अगर नीम का तेल लगाते हैं तो कील मुहासे नहीं होते और स्किन में निखार लाता है। नीम का तेल और जैतून का तेल अगर आप लगाते हैं नाभि में या बादाम का तेल लगाते हैं तो आपकी स्किन चमकदार होती है और इसीलिए सोने के पहले लोग अक्सर जैतून का तेल नाभि में लगाते हैं। नींबू का भी तेल होता है और ये तेल अगर नाभि में लगाया जाए तो चेहरे के दाग धब्बे समाप्त होते हैं। बादाम का तेल अगर आप लगाएं तो स्किन में निखार आता है और चेहरा चमकता है। लेकिन अगर सरसों का तेल लगा लें तो घुटनों का दर्द यानी जॉइंट पेन से राहत मिलती है। नाभि में लगाने से किसी भी तरह की दर्द में आपको बहुत ज़्यादा यानी यहाँ पे राहत मिलती है। लेकिन आज हम आपके साथ तेल की बात नहीं करेंगे। तेल के बारे में हमने आपको जानकारी दी, इसलिए अगर आप नहीं जानते हैं तो ज़रूर जानें। लेकिन सुबह उठते ही जब आप स्नान करते हैं या फिर स्नान नहीं भी करते हैं तो कोई बात नहीं, नाश्ता करने के पहले आप नाभि में ऐसा क्या लगाएं कि आपका भाग्य मजबूत हो और आपका जो शरीर है वो भाग्यवर्धक बने। सबसे पहली बात तो माँ लक्ष्मी को अर्पित करने का एक अभ्यास बना लें, नहीं तो आप किसी भी दिन शुक्रवार को माँ लक्ष्मी को गुलाब की इत्र की शीशी अर्पित करें। अब इसी इत्र को थोड़ा सा आप नित्य प्रातः अपने नाभि पर लगाएं। आप चाहें तो नियमित रूप से पूजा करके आप अपने नाभि पर भी लगा सकते हैं। इससे आपका भाग्योदय होता है, भाग्य का साथ मिलता है और माँ लक्ष्मी भी प्रसन्न होती हैं। बहुत सिंपल है, लेकिन ये उपाय बहुत कारगर है, जरूर कीजिएगा। और अगर जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा। लेकिन एक और बात याद रखिए, ये जो इत्र है गुलाब का अगर हो तो माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और अगर चंदन या मोगरे का हो तो आपका स्वास्थ्य अच्छा होता है, मन भी सुकूनदायक यानी एकदम शांत हो जाता है। तो आप अपनी इच्छा अनुसार चीज़ों को यूज करें और तेल जब भी लगाइए रात में सोने के पहले ही लगाइएगा।
लेकिन जब आप खुद को फिट रखना चाहते हैं तो आप नाभि पर दूध लगा सकते हैं। एक बूंद दूध में हींग मिलाइए और नाभि पर लगाइए। ये शरीर को हाइड्रेट रखता है और ऐसा करने से शरीर और स्किन दोनों ही आपके बेहतर रहती है। लेकिन अगर महिला हैं आप, पीरियड के समय ज़्यादा दर्द हो, मरोड़ हो, ऐंठन हो, तो नाभि पर थोड़ा सा एक बूंद दूध जरूर लगाएं। ऐसा करने से राहत मिलती है। तो फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें। हर हर महादेव। धन्यवाद।